नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
2024 लोकसभा चुनाव से पहले नीतीश कुमार ने 23 जून को पटना में विपक्षी एकता के लिए 18 दलों की बैठक बुलाई है। बैठक से 10 दिन पहले मंगलवार को बिहार की महागठबंधन सरकार से हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के एक मंत्री ने इस्तीफा दे दिया। एचएएम के मुखिया और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के बेटे डॉक्टर संतोष सुमन ने नीतीश कुमार को इस्तीफा भेज दिया है। सरकार ने इस्तीफा स्वीकार कर लिया है। सुमन अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री थे। बिहार में पार्टी के चार विधायक हैं। इधर संतोष सुमन के इस्तीफे देने के बाद चर्चा है कि दो नए मंत्री बनाए जा सकते हैं। इसको लेकर मंगलवार की शाम सीएम आवास पर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव, मंत्री विजय कुमार चौधरी और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह की बैठक हुई। मुख्यमंत्री आवास के बाहर निकलने के बाद विजय कुमार चौधरी ने कहा कि 15 जून को नीतीश मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। अब जीतन राम मांझी की पार्टी महागठबंधन के साथ नहीं है। डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा कि जीतन राम मांझी और उनके बेटे को भरपूर सम्मान नीतीश कुमार ने दिया है। जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बनाया, जबकि उनके बेटे संतोष सुमन को कैबिनेट मंत्री बनाया था। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ललन सिंह ने कहा कि छोटी-छोटी दुकान चलाने से क्या फायदा, अगर ये हमने कहा है तो इसमें क्या गलत है। इस बीच जदयू विधायक रत्नेश सदा सीएम हाउस पहुंचे। बताया जा रहा है कि उन्हें मंत्री पद की जिम्मेदारी मिल सकती है। वहीं सीएम हाउस जाने से पहले कहा कि जीतन राम मांझी ने मुसहर समाज को बर्बाद कर दिया है। इस्तीफा देने के बाद संतोष सुमन ने कहा, नीतीश कुमार हमारा अस्तित्व खत्म करना चाहते हैं। वे हमारी पार्टी एचएएम का विलय अपनी पार्टी जनता दल यूनाइटेड में करवाना चाहते हैं। पार्टी बचाने के लिए हमने इस्तीफे का विकल्प चुना है। अभी हम सरकार से अलग हुए हैं, महागठबंधन से नहीं। महागठबंधन में रखना है या नहीं, ये लालू और नीतीश तय करेंगे। सूत्रों के मुताबिक मांझी के एनडीए में जाने की चर्चा है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।